Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आपके लिए लेकर के आए हैं एक स्पेशल टाइप का problem जो कि REAL NUMBER में बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ करता है और आपके जो एग्जामिनेशन हुआ करते हैं इसमें ये डिफ़िकल्ट टाइप का क्वेश्चन बहुत आया करता है और ये क्वेश्चन जो है बहुत ही मुश्किल से हुआ करता है, इसके लिए कोई शॉर्ट ट्रिक भी एप्लीकेबल नहीं होता है। तो आइए इसको करते हैं। मैं आपके सामने क्वेश्चन लेकर के आ रहा हूँ। आपके सामने क्वेश्चन दिया हुआ है if HCF, मतलब आपको HCF दिया गया है, किसका, दो नंबर दिए गए हैं 858 एंड 325। 325 कह रहा है इस, इसका दोनों का जो HCF है आप इसको 858m plus 325n, 325n की फॉर्म में आप लिख रहे हैं, तो आपको बताना है then m comma n, तो आपको n, m और n के पेयर्स बताने हैं। ठीक है, देखिए अब क्या है, m और n के पेयर्स के लिए आपके पास चार ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ। एक है m equals to eleven and n equals to minus twenty nine, ठीक है, एंड then है आपके पास में सेकंड पॉइंट जो बन रहा है आपके पास में m equals to twenty nine and n equals to twenty nine. Third option है आपके पास में, अच्छा m equals to twenty nine, n equals to minus eleven. Third option आपके पास में है m equals to eleven, n equals to twenty nine and fourth option आपके पास में है m equals to minus twenty nine and n equals to eleven. तो दो नंबर यहाँ पर आपके पास में है 858 एंड 325। ठीक है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या निकालना है, इनका आपको HCF निकालना है कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है इनका क्या है। ठीक, तो आपको पता होता है कि जो अगर नंबर मोस्टली अगर कोप्राइम हो गया तो कोप्राइम होने पर HCF कितना आ जाता है, 1 आ जाता है। बट यहाँ पे आपके पास देखिए को, कोप्राइम्स तो वैसे ये लग नहीं रहे हैं। ओके, HCF अभी हम आगे इनका निकाल लेंगे, वो एक टेंशन वाली बात नहीं है। HCF हम फाइनली निकाल लेंगे, बट कुछ ऑप्शन यदि कैंसिल हो जाए तो उनको कैंसिल कर लो। जो HCF आएगा वो इन दोनों नंबर के बीच में होगा। तो अगर आप m और n को इसको ऐड कर दो, अगर आप देखो यहाँ पे m की वैल्यू दोनों पॉजिटिव है तो ये ऑप्शन हो नहीं सकता। मतलब इतनी बात जो मैंने करी है केवल यो मैंने ये बताने के लिए करी है कि ये ऑप्शन तो कभी भी नहीं हो सकता m और n की, क्योंकि अगर आप m और n की ये वैल्यूज रखते हो तो ये कभी HCF से मैच नहीं करेंगी। ओके, then इसके बाद एक चांस, एक तरीका आपके पास क्या बचता है कि आप पहले इसको सॉल्व कर लो, इसका HCF निकाल लो, फिर m और n की वैल्यू पुट कर करके देखते जाओ और m और n की पुट करके देखते जाइए और सॉल्व करते जाइए और आंसर निकालते जाइए। एक तरीका तो ट्रिक का ये हो गया कि क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप इसका HCF निकाल लो। HCF निकालने के बाद आप n, m और n के जो पेयर्स हैं वो मैच कराते जाओ और उससे आप अपना आंसर निकालते जाओ। एक तरीका तो ये है। अब हम दूसरे तरीके की ओर चल रहे हैं, जो इसका स्टैंडर्ड तरीका है जो आपने क्लास टेंथ में देखा वो कैसे करते हैं। देखिए तो इसके लिए करना करना क्या पड़ता है, आपके पास जो नंबर है वो क्या है, 858 एंड 325 है ना, 855 और 325 नंबर है। तो आप क्या करिए, यहाँ से करिए डिवाइड, जिससे कि जगह लास्ट तक बची रहे। 858 में थोड़ा ऊपर से ले लेता हूँ ना, 858 में 325 का आप डिवाइड कर दो सबसे पहले। ओके, अब HCF निकालने की प्रोसेस है वो यूक्लिड वाली प्रोसेस है, डिवीज़न मेथड। तो टू टाइम्स जाएगा, देखिए कितना हो जाएगा, 650 हो जाएगा। यहाँ पर कितना बच गया आपके पास में, देखिए आठ बच गया, ये जीरो बच गया, यहाँ पे दो, दो सौ आठ बच चुका है, दो बार ही गया है। अब जो 208 है वो डिवाइड करेगा किसको, 325 को। 325 कितने बार गया, वन बार गया। ओके, 208 कितना बच गया यहाँ पे, सात बज गया, पंद्रह में से आठ गया सात, यहाँ एक बचा और यहाँ पे भी कितना बचा, 117। किसको डिवाइड करेगा ये 208 को, एक बार ही डिवाइड करेगा 117। ओके, एक बचा, यहाँ पे इक्यानवे बच गया। ओके, फिर 91 किसको डिवाइड करेगा, 117 को डिवाइड करेगा, तो ये कितना हो जाएगा, 91 वन या नाइन्टी वन, छः बज गया, ग्यारह में से नौ गया, कितना होता है, नौ दस ग्यारह दो। ओके, एंड ट्वेंटी सिक्स आ गया, ट्वेंटी सिक्स से किसको डिवाइड करना है, नाइन्टी वन को डिवाइड करेंगे तो ninety one twenty six four जा छब्बीस दो ने बावन, तीन बार, थ्री टाइम्स जाएगा। ओके, तीस थ्री सिक्स जा एटीन, आठ हो गया, तीन दो छः एक सात सेवेंटी एट, ग्यारह में से आठ, आठ नौ दस ग्यारह, तीन बच गए और ये बचा अपने पास आठ में सात गया एक, थर्टीन। ओके, और थर्टीन डिवाइड करें कर तो ट्वेंटी सिक्स को कितने बार जाएगा, टू बार जाएगा और यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स आ गया, ये हो गया जीरो। मतलब एलसीएम जो आ रहा है इसका, सॉरी एलसीएम बोल गया मैं, HCF जो आ रहा है वो कितना आ रहा है इसका, फाइनली आपके पास में HCF जो है, हम्म, आपके पास में जो HCF है वो कितना आ रहा है, थर्टीन आ रहा है। मतलब इस प्रोजी प्रोसेस का जो HCF है वो कितना है, थर्टीन है। यस, तो अब आपके पास में देखिए, अब आपके पास में क्या कहा गया है कि जो HCF है वो eight fifty, eight fifty eight, eight fifty eight M, eight fifty eight M plus M plus three twenty five N के फॉर्म में आपको लेके आना है। तो एक तो आप ऑप्शन से कर सकते हो कि आपको थर्टीन लेके आना है, तो 858 जो है एम और एन के ऐसे पेयर्स आपको रखने हैं जो आपको क्या जनरेट करके दे दें, आपको थर्टीन करके दे दें। वो मेथड तो ठीक है, आप ऑब्जेक्टिव फॉर्म में आप कर सकते हो, बट मैं इसका बड़ा मेथड आपको बताता हूँ कि बड़े मेथड में इसको आप कैसे करोगे, ठीक है ना। तो धीरे धीरे से इस क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं आप देखिए, इसको बहुत ही टेक्निकल तरीके से किया जाता है इस क्वेश्चन को, इसलिए मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ आपके लिए। कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को आराम आराम से समझो, बहुत आराम से ज़रूरत होगी। देखिए आपके पास जो लास्ट डिवाइज़र आया वो कितना है, थर्टीन, थर्टीन है HCF जो है। तो थर्टीन को कैसे लिख सकते हो आप, थर्टीन को लिख सकते हो कि थर्टीन इक्वल टू Ninety mine ninety one minus twenty six into three, क्योंकि थर्टीन रिमाइंडर है तो थर्टीन को क्या लिखा जा सकता है? थर्टीन को लिखा जा सकता है आप जो है इस चीज़ को उठा के यहाँ ले चलें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये डिवीज़न हमें बहुत बार यूज़ होगा तो मैं इसको उठा करके अपने काम के लिए इस विंडो पे ले चलता हूँ। चलिए ये मैंने देखिए उठा के इसको रख दिया, अब मैं इससे फ़ायदा लूँगा। देखिए तो कहाँ से स्टार्ट होगा क्वेश्चन? यहाँ से थर्टीन से, ठीक है ना? तो कैसे स्टार्ट होगा थर्टीन से? कि थर्टीन इक्वल्स टू है ninety one, okay, minus twenty six into three, ये है थर्टीन की value. Thirteen equals to ninety one minus twenty six into three. देखो हमें पहुंचना कहाँ है, हमें थ्री ट्वेंटी फाइव और एट फिफ्टी एट में पहुंचना है। बस हमारी नज़र है कि थर्टीन के सामने हम एट एट फिफ्टी एट और थ्री ट्वेंटी फाइव ले आए। चलो ठीक है, अच्छी बात है, यहाँ तो ठीक हो गया। अब thirteen equal to ninety one को थर्टीन इक्वल्स टू हो गया कितने पास में, ये अपने पास हो गया ninety one minus twenty six into three, okay. अब नाइन्टी वन को रहने दो। अब देखो अगला डिवाइजर क्या है, ट्वेंटी सिक्स, तो माइनस ट्वेंटी सिक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, इंटू थ्री को बाहर बैठा दो। ट्वेंटी सिक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, one hundred seventeen minus ninety one plus twenty six, है ना। देखिए सॉरी, ट्वेंटी सिक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, one hundred seventeen minus ninety one into one, ये मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी सिक्स को, क्योंकि ये रिमाइंडर है। तो one hundred seventeen minus ninety one into कितना वन, तो इंटू वन उतना ही हो जाएगा, है ना। तो इसको लिख दो फिलहाल अभी के लिए। चलो अब देखो इसको ओपन कर दो तो थर्टीन इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, ninety one minus one hundred seventeen into three और minus ninety one, minus minus कितना हो गया, plus ninety one into three. तो ये क्या बन जाएगा आपके पास में, thirteen equals to ninety one कितने टाइम्स हो जाएगा, four times, ninety one four times minus one hundred seventeen three times, मतलब three into one one seven, ये हमने इसको ऐसा लिख दिया, minus three into one one seven, ठीक है ना। अभी देखिए हम कहाँ पता आ चुके हैं, वन वन सेवन तक आ चुके हैं। अब हमें कहाँ जाना है, देखिए अब हमें जाना है, अब हमें ऊपर जाना है। तो अब मैं 91 को डिसॉल्व करता हूँ और 91 को मैं डिसॉल्व करके क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ 91 equal to two hundred eight minus one hundred seventeen into one, okay. So मैं इसको लिखता हूँ 13 तो रहने दो, यहाँ पे 13 ही रहेगा, ओके। 91 को मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो 91 को मैं लिख सकता हूँ two hundred eight minus one hundred seventeen multiplied by one. चलो बाहर मल्टीप्लाइड बाई कितना फोर है, हम माइनस थ्री इंटू कितना है वन वन सेवन है, बहुत बढ़िया। तो ये कितना हो गया देखो थर्टीन, ओके थर्टीन हो गया और इक्वल्स टू देखो कितना हो जाएगा यहाँ पे two hundred eight into four, तो मैं इसको लिख सकता हूँ four multiply by two hundred eight और माइनस देखो ये है चार बार और ये है तीन बार, तो कितना हो गया चार और तीन सात बार एक सौ सत्रह, ठीक है ना। अब देखो दो सौ एट, दो सौ आठ भी हमारे पास में है, एक सौ सत्रह भी हमारे पास में है, तो 208 से उठ करके मुझे जो है 208 से उठ करके कहाँ पे जाना है, तो एक तो मेरे पास में 208 है और 208 मुझे कहाँ ले जाएगा, सीधे 325 के पास में ले जाएगा। और 117 है वो भी मुझे ले जाना है उसे 858 के पास। तो अब यहाँ पर बहुत आराम से करना पड़ेगा क्योंकि जो मेन टर्म हमारे लाने थे वो हमें ले करके आने हैं। तो चलो देखो अब मैं आगे कराता हूँ तभी आपको ये समझ में आएगा कि मुझे करना क्या है। Okay, four into two hundred eight है, ठीक है। हम्म, four into two hundred eight minus जो हो गया ये कितना हो गया, इतना अपने पास three seven into one hundred seventeen, ठीक है। यहाँ तक तो हम आ चुके हैं। अब देखो आप यहाँ पे thirteen equals to four multiply by two hundred eight, अगर इसको मैं सेवन लिखा, वन हंड्रेड सेवनटीन को आप क्या लिख सकते हो, देखो वन हंड्रेड सेवनटीन को आप लिख सकते हो two hundred eight, three twenty five minus two hundred eight, yes three twenty five minus two hundred eight into one, okay बस इतना चलेगा। चलो अब देखो तो थर्टीन इक्वल टू कितना हो गया, four into two hundred eight minus seven into three twenty five और माइनस माइनस कितना हो गया, plus seven into two hundred eight, okay. अब देखो ये सात बार है, ये चार बार है, ये जुड़ जाएगा। तो thirteen equal to eleven times of two hundred eight minus seven time of three twenty five. देखो थ्री ट्वेंटी फाइव के पेयर तो हमारे पास आ चुके हैं, बट अब हमें टू हंड्रेड एट को गायब करना है, ठीक है ना। टू हंड्रेड एट को हमें क्या करना है, गायब करना है। जो टू हंड्रेड एट आया है उसे गायब करना है। तो देखो टू हंड्रेड एट यहाँ पे बैठा हुआ है, तो टू हंड्रेड एट को मैं मदद ले सकता हूँ, मैं इसको लिख सकता हूँ eight fifty eight minus three twenty five into two, बिल्कुल सही लिख सकता हूँ मैं इसको, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। देखिए क्योंकि टू हंड्रेड एट को मेरे को एलिमिनेट करना है तो मैं क्या लिखूंगा, thirteen equals to eleven multiply by two hundred eight को मैं क्या लिखूंगा, three twenty five, sorry three twenty कितना लिख सकता हूँ, eight fifty eight, eight fifty eight minus three twenty five into two, ये हो गया मेरे पास कितना, two hundred eight eleven times है और माइनस कितना है, seven times of three twenty five है। बहुत बढ़िया। तो देखिए मेरे पास कितना आ चुका है, eleven times of eight fifty eight आ चुका है और माइनस जो है मेरे पास में देखो ये कितना है, ये माइनस है, ये भी माइनस हो जाएगा, minus twenty two times of three twenty five है ना। तो ट्वेंटी टू ये वाला और सेवन ये वाला, तो मतलब ऑल टोटल कितना आ जाएगा, minus twenty nine times of three twenty five, okay. और यही हमें शायद दिया गया है एम और एन की फॉर्म में, एम और एन की फॉर्म में हमें यही दिया गया है, है ना। क्या दी गई है एक्सप्रेशन, देखिए आप, आपके पास एक्सप्रेशन दी गई है eight fifty eight M plus three twenty five N, ओके तो 858 m plus three twenty five तो मैं इसको लिख सकता हूँ 858 multiply by eleven okay plus three twenty five multiply by minus twenty nine. तो यहाँ से m और n की वैल्यू आ गई है, m आ चुका है 11 और n आ चुका है माइनस का 29। तो ये एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है REAL NUMBER का, एल्जेब्रा का, और ये क्वेश्चंस काफ़ी बार टीजीटी एग्जामिनेशन में आया भी है। सो आई होप गाइस कि इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन करने को बन जाएगा। Thank you.